इस वीडियो के अंदर मैं bubble sort algorithm को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। कुछ ऑब्जेक्ट्स मैं यहाँ पे लाया हूँ आपके सामने, वो सब आपको दिखाऊंगा। bubble sort algorithm एक बहुत ज़्यादा एलिमेंट्री sorting algorithm है। सबसे पहली चीज़, कुछ ही दिनों बाद जब हम कोडिंग सीख रहे होते हैं तो हम bubble sort को पढ़ते हैं। किसी भी एरे को अगर रैंडम ऑर्डर में मेरे एलिमेंट्स है उसमें, उसको मेरे को एक सॉर्टेड ऑर्डर या असेंडिंग ऑर्डर के अंदर लाना है तो bubble sort के प्रयोग से हम ये काम कर सकते हैं। चलो एक बार फटाफट bubble sort में आपको समझाता हूँ। अगर आप विजुअली समझ पाओ bubble sort में एक्चुअली में क्या हो रहा है, क्योंकि इसके पीछे की इंट्यूशन है एडजेसेंट एलिमेंट्स की स्वैपिंग कंटिन्यूअस फैशन में। ठीक है, अगर आप इसको समझ पाओ तो आप आराम से कोड भी कर पाओगे। एक बार यहाँ देखते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मेरे पास एक दो तीन चार पाँच ऑब्जेक्ट्स है, सबकी हाइट अलग है। मैं मान के चलता हूँ ये सबसे लार्जेस्ट ऑब्जेक्ट है और ये सबसे स्मॉलेस्ट ऑब्जेक्ट है। इन सबको अगर मेरे को एक असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है तो अब देखना मैं एक algorithm अपनाने अपनाने वाला हूँ जो कि bubble sort algorithm है। उसमें मैं दो एडजेसेंट एलिमेंट्स की स्वैपिंग करता रहूँगा। तो इन दोनों की मैंने स्वैपिंग की, अगर ये एलिमेंट इससे बड़ा है तो ये इसकी जगह आ जाएगा, क्योंकि बड़ा एलिमेंट राइट में होना चाहिए हमेशा। फिर ये एलिमेंट क्या इससे बड़ा है? बिल्कुल है, तो ये स्वैप हो जाएगा इसके साथ। ये फ़ोन इससे बड़ा है? बिल्कुल है, तो ये इसके साथ भी स्वैप हो जाएगा। फ़ोन चार्जर से बड़ा है? बिल्कुल है, तो ये इसके साथ भी स्वैप हो जाएगा। अब ये प्रोसेस हम करते रहेंगे जब तक हमारा काम नहीं हो जाता। मैं बताऊंगा कि करते नहीं रहना है, एन टाइम्स करोगे तो हो जाएगा। अब लार्जेस्ट एलिमेंट एंड पे आ चुका है, अब इसकी बात करते हैं, इसको सॉर्ट करते हैं। तो क्या ये एलिमेंट इससे बड़ा है? नहीं, तो हम कुछ नहीं करेंगे। क्या ये एलिमेंट इससे बड़ा है? यस, तो हम इन दोनों को स्वैप कर देंगे। क्या पेन चार्जर से बड़ा है? यस, तो मैं इन दोनों को स्वैप कर दूंगा। वापस से सेम काम करते हैं, क्या ये इससे बड़ा है? नहीं। ये एस एस डी इससे बड़ी है? बिल्कुल है, तो मैं इन दोनों को स्वैप कर दूंगा। क्या ये इससे बड़ी है? नहीं। फिर क्या ये इस एलिमेंट से बड़ा है? नहीं। तो अब आप देख सकते हो हमारा असेंडिंग ऑर्डर में आ चुका है पूरा का पूरा एलिमेंट सारे। तो अभी मैंने आपको दिखाया bubble sort का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल। अब बात करते हैं इसकी टाइम complexity की। तो आपको ज़्यादा सोचना नहीं है टाइम complexity के उसमें। हम हर समय क्या कर रहे हैं, लूप चला रहे हैं, एडजेसेंट एलिमेंट्स को कंपेयर कर रहे हैं। लूप चलाने में एन ऑपरेशंस लगते हैं ऑलमोस्ट। अब कितनी बार हम वो लूप चला रहे हैं, एक लूप में अगर इतने लग रहे हैं तो तो ये लूप हम चलाएंगे at most n number of times. तो हमारी टोटल कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी big O of n square. अब एक्चुअली में जो ऑपरेशन है अगर आप नोटिस करोगे, सबसे पहले मैं फुल लेंथ ऑफ एरे पे ये अपना लूप चला के ये स्वैपिंग करूंगा। फिर उसके बाद मैं एन माइनस वन एलिमेंट्स पे लूप चलाऊंगा। क्यों? क्योंकि लास्ट एलिमेंट हमेशा मेरा हर राउंड के बाद सही जगह पे आ जाता है। जैसे सबसे बड़ा एलिमेंट एंड पे आ जाएगा, फिर सेकंड सबसे बड़ा एलिमेंट एंड पे आ जाता है सेकंड पास के बाद, इसको हम बोलते हैं एक पास, फिर थर्ड पास। तो ऐसे मेरे पास total n minus one passes होते हैं और हर राउंड में ऑलमोस्ट आप कह सकते हो पहले पास में एन एलिमेंट्स है, अगले पास में एन माइनस वन के साथ ये काम हो रहा है, लूप चल रहा है। तो almost n n minus one upon two operation है। Time complexity big O of n square रहती है। अब bubble sort को हम अगर ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं चाहे तो, ताकि हमारा best case time complexity big O of n हो जाए। अब ये ऑप्टिमाइज्ड कोड मैं आपको अभी दे दूंगा स्क्रीन पे एक मिनट बाद, बट ऑप्टिमाइज bubble sort क्या होता है देखो, अगर मान लो हमारा कुछ ऐसा सिनेरियो है कि पहले से एलिमेंट जो है वो सॉर्टेड है या फिर एक पास के बाद ही वो सॉर्ट हो गए, कभी कभी हो सकते हैं, तो हम हर समय चेक भी करते रहेंगे कि क्या मेरा एरे सॉर्टेड है या नहीं है। तो इसके चलते ही हम ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं bubble sort को। अब आपके स्क्रीन के सामने आपको एक कोड नज़र आ रहा होगा।